हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अरुण और आप देख रहे हैं trade with Arun YouTube channel. दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो बिल्कुल डिफरेंट टॉपिक है। आज हम एक इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करने वाले हैं। ये इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए बहुत ही यूज़फुल हो सकती है, तो इस चीज़ पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि कुछ एक इन्फॉर्मेशन आई है Jaspay की तरफ से। अब Jaspay क्या है और अमेज़न स्विगी और स्विगी में जिन लोगों ने पेमेंट किया है और भी बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जहाँ पे आपने ऑनलाइन पेमेंट किया होगा, तो आपको टेंशन लेने की थोड़ी सी ज़रूरत है वहाँ पर। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी आएंगी। तो उससे पहले जो भी लोग इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हम आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहें। इस चैनल पर हम आपके लिए लाइव ट्रेडिंग वीडियोस भी लेकर आते हैं। तो चलिए आप बात करते हैं आज के मेन टॉपिक के बारे में, जो है Jaspay DATA LEAK के बारे में, जिनका अमेज़न और स्विगी कस्टमर के लिए थोड़ी सी टेंशन वाली बात है। तो चलिए डिस्कस करते हैं। तो अमेज़ॉन के बिग बिलियन सेल में जिस जिसने पार्टिसिपेट किया है, जो हर दिन स्विगी से भर भर के ऑर्डर करते हैं, उनके लिए आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? आपको पता है कि आपके कार्ड का DATA खतरे में है। ये DATA शायद HACKERS के पास पहुंच गया है और आपका ईमेल आईडी और पर्सनल मोबाइल नंबर भी HACKERS के पास पहुंच गया है और कभी भी आप फिशिंग अटैक का शिकार हो सकते हैं। फिशिंग अटैक मतलब कि जो होता है कि आपके बैंक अकाउंट से पैसे गायब हो जाते हैं, बहुत सारे ऐसे फ्रॉड केस होते हैं, तो उस सब का आप शिकार हो सकते हैं। कैसे हुआ ये DATA LEAK और क्या करना चाहिए आपको, कैसे इंश्योर करें कि आपके अकाउंट से अचानक लाखों रुपए गायब नहीं हो जाएंगे। पूरा वीडियो देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को आज ही प्रेस कीजिए, आपको सब कुछ इस वीडियो में पता चलने वाला है। तो अब बात करते हैं कि Jaspay है क्या, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। जब भी आप आप कोई ऑनलाइन ई कॉमर्स वेबसाइट या फूड डिलीवरी ऐप में पेमेंट करते हैं तो कैसे होता है ये पेमेंट? आपके बैंक अकाउंट से ऐप, ये ई कॉमर्स वेबसाइट खुद पैसे लेने तो आता नहीं है, ये काम करते हैं कौन? पेमेंट गेटवेज, जो सेफ़ हैं, सिक्योर तरीके से अपने बैंक से पैसा लेके मर्चेंट वेबसाइट के अकाउंट में जमा करते हैं। ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा सिक्योर होता है क्योंकि पेमेंट गेटवे को आप अपना बैंक डिटेल्स या कार्ड डिटेल्स दोनों प्रोवाइड करते हैं। इस प्रोसेस को सिक्योर करने के लिए आरबीआई ने टू स्टेप ऑथेंटिकेशन का प्रोसेस चालू किया था, जिसकी वजह से कोई भी ऑनलाइन पेमेंट करते वक्त इंडिया के अंदर आपको या तो ओटीपी या फिर जो कार्ड का पिन होता है वो एंट्री करना होता है। ओटीपी दिया तो ठीक है, लेकिन पिन नंबर दिया तो एक चांस ये रहता है कि कोई भी हैकर अगर वो डिटेल्स आपके पेमेंट मर्चेंट से निकाल ले तो फिर आपके पैसे को इलीगली चुराया जा सकता है। Jaspay ऐसा ही एक पेमेंट गेटवे है जो आपको और ई कॉमर्स वेबसाइट के बीच में पैसे लेन देन का मैटर हैंडल करता है। अमेज़ॉन और स्विगी जैसे बड़े कंपनीज़ के ट्रांजैक्शन Jaspay के ज़रिए होते हैं। इस Jaspay कंपनी ने अपने रिसेंट अनाउंसमेंट में ये कहा है कि अगस्त 2020 में, यानी आज से छः महीने पहले, Jaspay के सिक्योर डाटा स्टोर से किसी हैकर ने लगभग साढ़े तीन करोड़ मास्क्ड कार्ड डेटा और कस्टमर पर्सनल डाटा चुरा लिया है और ये अनाउंसमेंट उन्होंने किया है छः महीने बाद, यानी जनवरी 2021 में। कैसे हुआ ये चोरी और आप क्या करेंगे, इसके बारे में हम आगे बात करते हैं। तो अब बात करते हैं कैसे हुआ ये डेटा थेफ्ट। तो Jaspay की वेबसाइट में जाएंगे तो आपको दिखेगा कि वो अपने आप को पेमेंट का ए डब्ल्यू एस कह रहे हैं। ए डब्ल्यू एस का मतलब है अमेज़ॉन वेब सर्विस, जो इनको टेक्नोलॉजिकल फंक्शनैलिटी का मेन पार्ट है। ए डब्ल्यू एस एक्सेस की एक ऐसा चाबी है जिसके ज़रिए इनके डेटा सेंटर्स को एक्सेस किया जाता है। डेटा सेंटर वो जगह है जहां आपका और मेरा पूरा डाटा सेव रहता है। इसको आप लाखों करोड़ हार्ड डिस्क का एक यूनिक स्टोरेज प्लेस कह सकते हैं। A W S access keys सिर्फ कंपनी के एम्प्लॉयज़ के पास होते हैं, लेकिन ऐसा एक अनरिसाइकल्ड यानी जो पुराना एक्सेस है, मतलब या तो कंपनी का कोई एक्स एम्प्लॉय का एक्सेस की किसी ने हैक किया था, या तो उस एम्प्लॉय के इनमें कुछ रोल था। ऐसी एक एक्सेस की के जरिए 18 अगस्त 2020 के आसपास कुछ अनऑथराइज्ड एक्टिविटी हुई, जिसमें लगभग साढ़े तीन crore masked card data and personal information जैसे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, इसको चुराया गया। Jaspay का कहना है कि उनको जैसे ही इस बारे में पता चला तो ये अटैक रोक दिया गया। मास्क्ड कार्ड डाटा में सिर्फ चार आठ नंबर ही दिखते हैं CREDIT CARD या DEBIT CARD का, और पिन रिलेटेड डाटा उसमें स्टोर नहीं होता। इसलिए Jaspay का कहना है कि ये DATA BREACH से कंज्यूमर की कंज्यूमर पे फिशिंग का कोई खतरा नहीं है। लेकिन ऐसी बातें कंपनीज हमेशा करती रहती है, क्योंकि अगर खतरा सच में हो तो फिर Jaspay की क्रेडिबिलिटी ख़राब होगी और कंपनी डूब सकती है। इसमें एक्चुअली कितना खतरा है ये हम आगे डिस्कस करते हैं। तो अब बात करते हैं कंज्यूमर को कितना खतरा है इस चीज़ से। सबसे पहले समझ लीजिए कि मास्क्ड कार्ड डेटा एक इंटरनेशनल फॉर्मेट है जिसमें सिर्फ चार से आठ नंबर ही दिखते हैं। इस डाटा में कोई पिन नंबर नहीं रहता, ना ही इसमें पूरा CREDIT CARD या DEBIT CARD का नंबर दिखता है। इसलिए अगर सिर्फ मास्क्ड कार्ड डाटा चोरी हुआ है तो डायरेक्ट थ्रेट तो नहीं है, लेकिन HACKERS ने अगर बैक कैलकुलेशन किया, क्लाइंट्स नेम के साथ बैक चेक किया पूरे डाटा को, तो वो कार्ड का फुल सिक्सटीन डिजिट पिन, पिन जो होता है सिक्सटीन डिजिट वो जान सकते हैं। फिर भी सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन करने के लिए उन उसको सी वी वी नंबर या फिर कार्ड पिन चाहिए होगा, जो इंडिया में कोई भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए ज़रूरी होता है। लेकिन HACKERS ने क्लाइंट के मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी चुराए हैं, यानी HACKERS इस तरीके से फिशिंग अटेम्प्ट करने की कोशिश कर सकते हैं। आपको कॉल या ईमेल के जरिए ठगने की कोशिश की जा सकती है। अब Jaspay ने अफेक्टेड कंज्यूमर का नाम नहीं बताए हैं। अगर वो डाटा बाहर आ जाए तो फिर वो कंज्यूमर सावधान रह सकते हैं। Jaspay का कहना है कि DATA BREACH से कोई अफेक्टेड नहीं होगा, लेकिन क्या ये रिस्क हम उठा सकते हैं? अगर रिस्क है ही नहीं तो फिर ब्रीच के छः महीने बाद कोई डार्क नेट में जाके ये डाटा क्यों बेच रहा था, वो भी Jaspay को ही। फिलहाल HACKERS ने एक सैम्पल डाटा डंप किया है डार्क नेट में। अब डार्क नेट क्या है? डार्क नेट वो जगह है जहां आप गूगल सर्च के ज़रिए नहीं पहुंच सकते, मगर यहां पर बहुत सारी इलीगल एक्टिविटीज़ होती हैं, क्योंकि एनोनिमस ब्राउजिंग को सपोर्ट करता है ये।
HACKERS ने पूरा DATA देने के बदले 8000 इन बिटकॉइंस मांगे थे। एक्सपर्ट 8000 डॉलर्स इन बिटकॉइंस मांगे थे। एक्सपर्ट का मानना यह है कि हैकर शायद इस DATA से फिशिंग अटेम्प्ट करेंगे, या फिर दूसरा बहुत बड़ा रिस्क ये है कि इंटरनेशनल मर्चेंट से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, इन ट्रांजैक्शन में पिन या ओटीपी नहीं नहीं चाहिए होता है, यानी सिर्फ आपके कार्ड नंबर और सीवीवी रहे तो कोई भी आपके कार्ड से कुछ भी खरीद सकता है। तो फिलहाल यूज़र्स के लिए बेस्ट ऑप्शन यही होगा कि वो अपना CREDIT CARD या DEBIT CARD के इंटरनेशनल यूजेज को बंद कर दें। ये आप नेट बैंकिंग या फ़ोन बैंकिंग या मैसेज के ज़रिए कर सकते हैं। सेफ रहना हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि कंपनी अपना प्रॉफिट देखेगी। उस चक्कर में कुछ DATA और पैसा इधर उधर हुआ तो उसको कुछ फ़र्क नहीं आने वाला। तो दोस्तों ये था आज का एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो था Jaspay DATA LEAK के बारे में। और अमेज़ॉन और स्विगी कस्टमर ज़्यादा इसलिए हैं क्योंकि अमेज़ॉन और स्विगी से जो पेमेंट होती थी पहले वो Jaspay के थ्रू ही होती है, आपने अगर ध्यान दिया होगा तो, तो ये एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो, वीडियो था। तो I hope आपको इससे थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी और मैंने देने की कोशिश की है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। Thank you so much, good day.